चात्रो कमलेश भट कमल साहब के उम्मीद घजल के कुछछन आपने बहुत ही ध्यान पुरुवक सुना आईये अब उसका साराँज देखते हैं संदर भी इस पस्टी करण देखते हैं कि इस छंदों में रचनाकार क्या कहना चाते हैं तो चात्रो इस विशाल संसार में जीने की कही वज़ा होती हैं अनेक लोगों के लिए तो समय कम पड़ जाता है और अनेक लोग अपनी इच्छाओं को पूरी करने के लिए देश विदेश जाते हैं वहां की संस्कृती वहां की सब्वैता वहां की मान मर्यादा को जानते हैं अनेक लोग पहाडों पर जाते हैं रंग बरंगी फूलों का मज़ा लेते हैं पहाडों से उतरते वे जर्नों को देखते हैं और अपने वातावरण को खुशाल बनाते हैं मगर अनीक लोग ऐसे होते हैं जो जिन्दगी को जीना ही नहीं चाते तो उनके लिए तो फिर समय नहीं होता है उनके लिए कोई वज़ा ही नहीं होती है वो जिन्दगी से हार चुके होते हैं और वातवरण को जिन्दगी को खुशाल बना नहीं पाते समय के सामने हार जाते हैं ऐसे लोगों के लिए जिन्दगी का कोई माना ही नहीं रह जाता मतलब ही नहीं रहता अगले छंदों के अंदर रचना कार प्यारे छात्रों, बताने की कोशिश कर रहे हैं कि सुगंद को सुंगंदित करने के लिए किसी कदर, किसी कदरदान की जरूरत नहीं होती बलकि सुगंद का सुभा भी होता है कि वातवारं को सुंगंदित करना उसी परकार मनुश्य होता है कि वो जो बिना किसी आलसा के, बिना किसी लालच के लोगों पर, समाज पर उपकार करता है उनकी सायता करता है और अपनी जिंदगी को समझ लेता है और पहरे चातरों आप भी समझ लें कि असल जिन्दगी वही जी रहा है जो अपने आपको दूसरों के लिए कुर्बान कर रहा है अपनी जास से दूसरों को फाइदा पहुचा रहा है वही असल बनश्य है और उसी व्यक्तिने जिन्दगी का मतलब समझा है जो दूसरों की साहिता करता है उसके बाद अगले चंद में उम्मीद घजल को लेकर मक्ते में शायर कह रहा है कि जिस तरह तूफानों से मजबूच छटें छटों की दीवाने उसको बरसाथ से बचाती हैं तूफानों से बचाती हैं उसी तरीके से मनुश्य की उमीदे वैक्टी की उमीदे उसे कटिन से कटिन परस्तेतियों में वातवारन का नकूल बनाने के लिए उसे साहरा देती हैं उसे साहास देती हैं और उसी बात को लेकर इस उमीद घजल का सारश आपके सामने आया कि जिस तरह इंसान सूरज के डूबने के बाद उसकी निकलने के उम्मीद करता है और इसी उम्मीद के सारे वो सोता है कि कल फिर सवे रहोने वाला है उसी उम्मीद से वो जब जात जाता है सुबह उठता है तो सूरज निकल जाता है और इसी उम्मीद के सारे इंसार अपनी जिन्दगी को जी रहा है तो प्यारे चातरों, जिन्दगी का असल मकसद वही है कि जो जिन्दगी को समझ लेता है, वो अपनी जास से दूसरों को फाइदा पहुचाता है अगर इसी बात को और अगर हम आगे बनाएं तो पानी कभी अपने आपको नहीं पीता, बलके वो समाच को दुनिया को फाइदा पहुचाता है दुनिया उसे पीती है, फल को देखिए, कुदरती माहौल को फल को देखिए फल अपने आपको नहीं खाता, बलके दूसरों को फाइदा पहुचाता है उसी तरीके से इनसान ने अपनी जिन्दगी का मतलब समझना चाहिए कि उसकी जिन्दगी उसकी नहीं है बलके वो दूसरों के लिए होती है और सच बात तो यह है कि इनसान पर समाच के कुछ कर्ज होते हैं जो उसे अदा करना ही चाहिए